हेलो फ्रेंज, वेलकम टे 24 नॉलेज ये ओफिशल यूटूब चैनल आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे करमचारी राजजय बीमा निगम Employee State Insurance Corporation की New Requirement Notification के Online Form Fill-Up Process के बारे में तो फ्रेंज, ECIC द्वारा जो Notification यहाँ पर Invite की गई है यह फ्रेंज, आपके UDC, MTS & Steno Requirement 2022 है जहाँ पर फ्रेंज, आपसे 3847 पोस्ट के लिए Online आविदन इन्वाइट किये गए है तो यहाँ पर फ्रेंज, जो Notification की Details है यह आपको इसकी Official Website पर या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में JobRasta.com पर देखने को मिल जाएगी अगर आप Applicable है, अगर आप Elegible है, Apply करना चाहते हैं तो 15 जनवरी से 15 फरवरी 2022 तक आप इसमें Apply कर पाएंगे फीस आपके यहाँ पर category wise आपको दी गई है साथ में Friends से जो आपका Age Limit है, वो आपको देखने को मिल जाएगा Qualification की बात करें तो दसवी, बारवी और डिगरी, किसी भी स्ट्रीम में अगर आप पास आउट हैं आप इसमें आविधन कर सकते हैं आपको यहाँ पर reason wise vacancies की list मिल जाती है, साथ में selection procedure मिल जाता है और आप notification को read out जरूर करें, apply करने से पहले और साथ में Friends से आपको यहाँ पर apply का link भी देखने को मिल जाएगा apply करने से पहले notification को ध्यान से read out करना बहुत जरूरी है उसके बाद ही आप इसमें online आविधन करेंगे बात करेंगे इसके form fill up process के बारे में और इस video को start करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे channel को subscribe नहीं किया है subscribe करें, share करें, like करें जिससे आपको आने वाले सारी updates मिल सके तो यहाँ पर फैंस यह इसका official जो आपका portal है apply करने का वो है जिसमें आपको requirement है UDC, STANO और MTS post के लिए यहाँ पर आपको important date दी गई है और right hand side पर आपको दो option मिलते है new registration और एक आपको मिलता है login का तो सबसे पहले आपको यहाँ पर registration complete करना होगा तो आप click here for new registration वाले option पर click करेंगे registration को complete करने के लिए इसके बाद friends यहाँ पर देखिए आपका registration page open हो जाएगा और कुछ basic जायंगारी आपको यहाँ पर fill करनी होगी form को apply करने के लिए सबसे पहले friends यहाँ पर है आपका नाम तो आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ पर enter करेंगे first name middle यह last name है तो आप enter कर सकते हैं नहीं तो आप इन्हें blank छोड़ देंगे आपका पूरा नाम यहाँ पर आजाएगा इसके बाद आपको 10 digit का mobile number देना है तो मैं अभी sample के तोर पर data enter कर रहा हूँ आपका जो भी actual data है वो आप यहाँ पर enter करेंगे आपका friends जो mail ID है वो आपको देना है mail ID का domain select करना है और mail ID को यहाँ पर आपको करना होगा confirm और confirm जब आप करेंगे तो with domain आपको यहाँ पर confirm करना है इसके बाद friends आपको यह security code enter करना होगा और ये enter करने के बाद आप यहां से save and nest कर सकते हैं save and nest करने के बाद fans आपका जो registration process है वो complete हो जाएगा registration की details आपको mail कर दी जाएगी साथ में fans आपके पास sms भी आ जाएगा तो आप उसके through भी यहां पर login कर पाएंगे बाद में भी और आप इसे चाहें तो note down भी कर सकते हैं इसके बाद यहां पर है photograph and signature upload section आपको यहां पर guideline दी गई है आप यहां पर check कर सकते है photograph का size है 20 से 50 के भी signature का size यहां पर है 10 से 20 के भी जो कि आप jpg format में यहां पर upload करेंगे तो यहां पर friends फाइल upload करने के बाद आपको देखी sample देखने को मिल जाएगा और अगर आप satisfy है photo and sign से उसके बाद ही friends आप यहां पर दिये गए next app पर click करेंगे इसके बाद friends यहां पर देखिए जो आपका next option है detail section यह आपका open हो जाएगा और detail section open होने के बाद सबसे पहले आपको post select करनी है stenographer, UDC या MTS जिस भी post के लिए applicable है जिसकी post के लिए apply करना चाहते हैं वो आप select कर सकते हैं reason आपको select करना है किस reason में आप यहां पर apply कर रहे हैं उस reason को आप select कर सकते हैं आपकी category कोन सी है SC, ST, OBC, AWS या general आप यहां पर उस option को select कर लेंगे और इसके बाद आपको यहां पर कोई भी option आपकी category से related नहीं पूस्ता अगर आप PH candidate है तो आप यहां पर yes कर सकते हैं disability type आपको select करना होगा और उसके बाद इसमें आपकी जो type of disability है वो आपको आजाएगी तो आप यहां पर देख सकते हैं आप जो भी category select करेंगी उसके according यहां पर आपको disability मिल जाएगी इसके रव आपको extra time चाहिए आपका writing hand affected है आपको subscribe चाहिए नहीं चाहिए आप उसकी जानकारी yes या no कर सकते हैं नहीं है तो आप simply no कर देंगे इसके बाद है religion का option तो आपका religion आपको select करना है minority community मतलब जैन, सिख, बौद, पार्सी, मुसलमान इस category से belong करते हैं यस कीजिए नहीं तो आप no करेंगे पहले से अगर आप working है तो आप यहाँ पर yes या no कर सकते हैं regular अगर आप employee है और fees में consideration चाहते हैं तो yes या no कर सकते हैं ex-servicemen अगर आप है तो yes कर सकते हैं period of service आपको बताना होगा और आपने कभी भी benefit लिया है ex-servicemen तो आप यहाँ पर yes या no कर सकते हैं इसके पर फैंस यहाँ पर है any other category जो की फैंस आपके relaxation के लिए है age के लिए तो आप yes कर सकते हैं और यहाँ पर फैंस आपकी category आपको mention करनी होगी जिसे OBC है, SC है, ST है किसकी वरे से आप यहाँ पर age में relaxation चाहते हैं अगर आपको age में relaxation नहीं चाहिए तो आप no कर सकते हैं nationality select करनी है आपका pre exam का center आप कहां लेना चाहते हैं तो वो आपको center यहाँ पर choose करना होगा और उसके बार आपको यहाँ पर main exam का आपको center choose करना है तो आपको state दिये गए है और उसके बार आपको यहाँ पर जो आपका district है वो आपको select करना है आपका DOB क्या है means date of birth तो date month and year आपको select करना होगा आपका age criteria last date पर count होकर आजाएगा आपका gender आपको select करना है अगर आप twin brother or sister है तो yes या no कर सकते हैं इसके बाद friends से यहाँ पर marital status आपको बताना है और उसके बाद आपको जानकरी देनी है आपके father name की father name की entry करने के बाद आपको enter करना होगा आपका mother name और इसके बाद है spouse name spouse name मतलब पतिया पतनी का नाम अगर आप married या को other character की choose करते है और यह आपका enable होता है तो आपको यह देना जरूरी होगा address for correspondence होता है आपका present का address present में आप कहां रहते हैं तो आपका यहाँ पर present का address आपको देना है आपका district आपको mention करना है आपका state आपको select करना होगा और आपका pin code आप यहाँ पर fill करेंगे अगर आपका present और permanent address same है तो आप same aspect क्लिक कर सकते हैं अलग-अलग है तो आप अलग-अलग entry करेंगे amount की जो fees है वो आपको मिल जाएगी इसके बाद आपसे पुछा क्या है do you want to receive refund of fees the same channel by which you paying fees तो यहाँ पर fancy option आपका applicable नहीं होगा और जिनका option यह applicable होगा अगर आपका fees refund वाला option आपका activate होता है तो आप यहाँ पर yes कर सकते हैं और उसके बाद अपने account की detail आप दे सकते हैं जिसमें आप account में चाहते हैं अगर आप same में चाहते हैं तो yes कर सकते हैं same में नहीं चाहते हैं अलग किसी account में चाहते हैं तो आपने जनकारी provide कर सकते हैं तो यह आपके उपर depend करता है आप yes करते हैं या फिर no करते हैं इसके बार friends आप data को यहां से करेंगे well rate well rate करने के बाद यह successful जब आपका हो जाएगा इसके बाद यह आप save and yes करेंगे इसके बार है qualification qualification भी 15-22-22 को आपकी count होगी सबसे पहले है 10 तो आपको यहाँ पर degree subject यह stream का नाम आपको देना है तो आप यहाँ पर all general subject लिख सकते हैं या आप चाहें तो service subjects की entry आप यहाँ पर कर सकते हैं date of passing क्या है तो date month and year आपको यहाँ पर देना होगा कि आपने इसको कब पास किया है percentage कितनी है उसकी जानकारी आपको देनी है और class of grade आपको select करना है ऐसे ही 10 प्लस 2 आपने अधर में करा है तो आप अधर की जानकारी दे सकते हैं जैसे degree subject stream आपका date of passing percentage of marks ऐसे ही ग्रेशन में आपको अधर select करके यहाँ पर अपनी जानकारी प्रोवाइड कर देनी है पीजी और professional qualification कोई भी आपके पास है आप date of passing percentage of marks और class of grade आप यहाँ पर enter करेंगे तो basic जानकारी है जो कि आपको फिल करनी होगी अगर आपके पस कोई experience है और आप उसकी जानकारी देना चाहते है त अपने experience की जानकारी दे सकते है अगर आपके पार present में कोई experience नहीं है पर previous experience है तो आप no करकर यहाँ पर अपनी जानकारी प्रोवाइड करेंगे और अगर fashion candidate है तो simply आपको no करना होगा कौन-कौन सी language आप जानते है उसकी जानकारी आपको देनी है तो कम से कम एक language आपको आ इसके बर friends आप नीचे आएंगे और नीचे आने के बार आपको signature confirm करना है और agree करना है और प्रिव्यू को ध्यान से check करना है इस प्रिव्यू में आपके कोई भी गलती किसी भी section में नहीं होनी चाहिए अगर आपको लगता है कोई गलती आपने कर दी है तो आप उसे सही कर बैग जाकर और आपको लगता है कोई गलती नहीं है तो registration को आप complete कर सकते है पर इसके बार आप कोई भी edit नहीं कर पाएंगे चीड़ आपको ध्यान रखनी है इसलिए आपको यहां पर ध्यान से complete करना है registration complete करना है इसके बार आएगा आपका left thumb impression hand run declaration अब hand run declaration में आपको करना है तो friends जब आपनी यहां पर file को आप select करते हैं तो आपको यहां preview मिल जाता है sample के तौर पर friends मैं यहां पर upload कर रहा हूं hand run declaration जो कि आप यहां चेक कर सकते हैं I के बार आपको नाम लिखना है और उसके बाद same आपको data लिखनी होगी इसके बार आप इसे ok करेंगे नीचे payment तक पहुंचने के लिए आपको सबसे पहले friends जो यह security code दिया गया है यह security code आप यहां पर enter करेंगे submit करेंगे और उसके बार यहां से ok करेंगे इसके बार आपको रिडाइट कर दिया जाएका payment gateway पर यहां पर multiple options आपको दिये गए हैं कोशिच किजिए रो credit card यूज करें किस किसी भी बैंक का या फिर आप net banking यूज कर सकते हैं किसी भी बैंक के और उसके थुरू आपतना payment आप यहां पर confirm कर सकते हैं तो card के details को fill कीजिए और उसके बार make payment कीजिए payment successful होने के बार आपको रिडाइट कर दिया जाएगा इसके home page पर home page पर आने के बाद fans आपको यहां पर देखे section मिलता है login का तो आपको यहां पर registration number and password है और जो security code है यह डाल कर आपको login कर लेना है तो यहां पर friends से मैंने आपको full process बता दी है कैसे आप ECIC का online form fill कर सकते हैं various posts के लिए अगर आप applicable है eligible है apply करना चाहते हैं apply कर सकते हैं और अगर आपको हमारा यह video पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही updates आपको लगातार मिल सके तो like, subscribe and share जरूर कीजिए बाकी की जानकार के लिए ऐसे ही बने रही हमारे साथ देखते रही हमारा YouTube channel and last thanks for watching